राजस्थान में मुख्य मंत्री अशोग गहलोद और पूर्व उपमुख्य मंत्री सचन पाइलेट की बीड जुखी स्थान चल रही है लंबे वक्त से वो अब तक धमी नहीं है और इसे ध्यान में रखते हुए पार्टी हाई कमान ने आज राजधानी दिल्ली में एक एहम बैठक आयोचित की है दरसल आपको बता दे कि उपमुख्य मंत्री रहे सचन पाइलेट बार बार अपनी नाराज़की को जाहिर करते हुए नसराई है उन्होंने मोर्चा खोल दिया और खुद की ही सतरकार को अल्टिमेटम तक दे दिया इस बढ़ते हुए विवात को पद सौपा जा सकता है नमस्कार मैं प्रांशी राठोर और आप दीख रही है निक्स्ट नाइन नियूज दरसल आपको बता दे कि इस वक्त सचिन पाइलेट को लेकर अटकले यही तेज हैं कि सचिन पाइलेट ने जिस तरह से 2018 में कॉंग्रेस की तरफ से चुनाव लड़ से वह बिना किसी पत के काम कर रहे हैं लेकिन हाल ही में सचिन पाइलेट ने 11 अपरेल के दिन अंशन रखा और 11 से 15 माई तक वह धरना प्रदमाफ किजेगा वह पद्यात्रा करते हुए नजराए लेकिन उस वक्त उन्होंने अल्टिमेटम दिया कि 31 माई तक अगर फैसला न सचिन पाइलेट को प्रस्ताव दिये गई है कुछ और इन प्रस्तावों में यहां पर यह कहा गया है कि उन्हें महा सची बनाया जा सकता है या फिर प्रदेश अद्यक्ष की कमान उन्हें सौपी जा सकती है तो फिलहाल देखा जाए दिल्ली की एहम बैठक में कुछ एहम लिए जा सकते हैं अब तक इन पर इस्थिती साफ नहीं हुई है इसी बीज देखा जाए तो सच्छ इन पाइलेट को लेकर ये भी कहा जा रहा है कि प्रदेश अद्यक्ष पद उन्हें सौपा जा सकता है और अशोग गहलोत के चहरे पर एक बार फिर से चुनाफ लड़े जा सकते हैं दरसल आपको बता दें कि लंबे समय से खुद को सीम बनाने की मांग कर रहे हैं पाइलेट और सुत्रों के मताबिक ये कहा जा रहा है कि पार्टी ने गहलोत के नेतरत्व में ही अगला विधान सभा चुनाफ लड़ने का मन लगभग बना लिया है ऐसे में सवा पालेट को राजिस्थान में प्रदेश अद्यक्ष या फिर चुनाब अभ्यान समिती का चेर्मेन बना कर मनाने की कोशिश की जा सकती है और टिक्टों के बटवारे में उनको तवज्जो देने का भरोसा पार्टी दे सकती है अब इस अंतिम दोर की बात के बाद खड़ग पालेट को प्रदेश अद्यक्ष पद सौपा जाएगा क्योंकि अशोग गहलोत का यही मानना है कि उप मुखे मंत्री पद पर अब गोविन्दी सिंग डोटा सरा को होना चाहिए तो अशोग गहलोत ने यहां पर ये बाते रखी है और अशोग गहलोत को फ्री हैंड छोड दिया जाएगा जिससे वह है उप मुखे मंत्री पद की दावेदारी के लिए नेताओं को चुन सकें तो गोविन्दी सिंग डोटा सरा का नाम सबसे आगे है और ऐसे में गोविन्दी सिंग डोटा सरा जो आज किस समय में राजिस्थान के प्रदेश अद्यक्ष हैं पी सी झाल